सर, पहले लव जिहाद, उसके बाद लैंड जिहाद, अभी चल रहा है Vote Jihad, इसका ऊपर क्या प्रतिक्रिया रहेगा आपका?
आप जो jihad karte hain उनसे पूछिए ना, हमसे क्यों पूछ रहे हैं? आप आप ही मुझे बताइए, ये ये शब्द Vote Jihad ये उचित है क्या? तो नहीं है तो आपको इसका खंडन करना चाहिए ना, तो करिए ना खंडन, मैं भी आपके साथ शामिल हूँ उसमें।
सर, पहले लव जिहाद, उसके बाद लैंड जिहाद, अभी चल रहा है Vote Jihad, इसका ऊपर क्या प्रतिक्रिया रहेगा आपका?
आप जो jihad karte hain उनसे पूछिए ना, हमसे क्यों पूछ रहे हैं?
ये बात मोदी जी भी उठाए हैं।
नहीं नहीं, आप आप ही मुझे बताइए, ये ये शब्द Vote Jihad ये उचित है क्या? तो नहीं है तो आपको इसका खंडन करना चाहिए ना, तो करिए ना खंडन, मैं भी आपके साथ शामिल हूँ उसमें।
इंडी अलायंस की रैलियों में इंडी अलायंस के नेता मुस्लिम वोटर्स को Vote Jihad करने की अपील कर रहे हैं, और वो भी कोई मदरसा से निकला हुआ बच्चा नहीं बोल रहा है, कांग्रेस के टॉप लीडरशिप में बैठने उठने वाले बहुत पढ़े लिखे परिवार के कांग्रेस के नेता Vote Jihad की बात कर रहे हैं। और कांग्रेस का और Vote Jihad का क्या रिश्ता कहलाता है, ये आपको कांग्रेस के इतिहास से पता चलेगा। आप याद करिए, जब देश में जिहाद के नाम पर आतंकी हमले होते थे, तब उन आतंकियों की वकालत में सबसे पहले कांग्रेस के लोग आते थे। कश्मीर में अलगाववादी जिहादियों की मेजबानी तब के प्रधानमंत्री करते थे, तस्वीरें मौजूद है। मुंबई में आतंकी हमला हुआ छब्बीस ग्यारह को, उसमें कसाब और दूसरे आतंकियों को बचाने के लिए कांग्रेस के नेता आगे आए। मुंबई आतंकी हमले के जिहादियों को बचाने के लिए किताबें लिखी गई, कांग्रेस नेताओं ने उसे रिलीज किया। दिल्ली में बाटला हाउस एनकाउंटर में जिहादी आतंकवादी मारे गए, तो कांग्रेस की मैडम, उनके आंखों में आंसू बह रहे थे, रुकते नहीं थे। ये कांग्रेस के नेता कह रहे। अफजल गुरु को फांसी हुई, उसे माफी दिलाने के लिए इसी इकोसिस्टम के लोग सुप्रीम कोर्ट से लेकर राष्ट्रपति तक पहुंच गए थे। और अब ये लोग देश में Vote Jihad करने का नारा लगा रहे हैं।